नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rajasthan Nhm में जो संविदा नर्स है अर्थात जीएनएम स्टाफ और एएनएम की सैलरी कितनी मिलती है, यानी कि जो भर्तियां चल रही हैं फ़िलहाल, अगर आप उनमें सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको कितना पेमेंट प्रति माह मिलेगा। इसके अलावा CHO community health officers की सैलरी क्या रहेगी, तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी का ये वीडियो है। साथियों, इस वीडियो में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि संविदा नर्स हो यानी कि जीएनएम हो या फिर एएनएम या फिर CHO कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, तीनों ही जो पोस्ट हैं उनको कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में शामिल किया गया है, यानी कि संविदा सेवा नियमों में, जो कि जनवरी 2022 में लागू किए गए थे। गहलोत सरकार के समय ये रूल्स आए थे। अब आपको सैलरी बताते हैं कि आप लोगों को सैलरी कुल कितनी मिलेगी। ठीक है साथियों, तो इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा और आप लोग अगर खुद इस वीडियो को देख लें तो आप अपने साथियों तक भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो सबसे पहले बात कर लें यहाँ पर A N M, A N M, ठीक है, तो ए एन एम की जो सैलरी है वो तेरह हज़ार एक सौ पचास रुपया। ठीक है साथियों, कितनी ए एन एम की सैलरी रहेगी, जो एन एच एम वाली सैलरी उसकी मैं बात कर रहा हूँ, तेरह हज़ार एक सौ पचास रुपये ये मिलेगा। यदि आप लोग तीन हज़ार अट्ठावन वाली भर्ती में लग जाती हैं तो आप लोगों को तेरह हज़ार एक सौ पचास रुपया हर महीने पेमेंट मिलेगा। ठीक है, जो पहले कहीं साढ़े पाँच छः के आसपास मिल रहा था वो संविदा नियमों में उसे तेरह हज़ार एक सौ पचास किया गया। ठीक है, तो तेरह हज़ार एक सौ पचास रुपये ए एन एम की एन एच एम की सैलरी रही। किसकी? एन एच एम की, नेशनल हेल्थ मिशन एन एच एम की तेरह हज़ार एक सौ पचास ए एन एम की सैलरी है। दूसरी बात कर लेते हैं आप लोगों के लिए जी एन एम या संविदा नर्स की। जी एन एम की जो सैलरी है अट्ठारह हज़ार नौ सौ, कितने? अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपया ये आप लोगों की सैलरी रहेगी। ठीक है, पर मंथ अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये जी एन एम को मिलेंगे। एन एच एम वाली भर्ती में यदि आप सिलेक्ट हो जाते हैं, नौकरी करने लग जाते हैं, तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये आप लोगों को पेमेंट मिलेगा। ठीक है, और ये भी कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में शामिल है। अब आपको बताते हैं कि जो कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स हैं उसके तहत सी एच ओ या फिर ए एन एम या फिर जी एन एम, इनको कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में शामिल किया गया था संविदा सेवा नियमों में। अब साथियों, जो सी एच ओ की जो सैलरी है आप लोगों को संविदा नियमों में दिखेगी अट्ठारह हज़ार नौ सौ ही। क्या लिखेगी? अट्ठारह हज़ार नौ सौ ही। उससे पहले मैं बात कर लूँ आप लोगों की ए एन एम्स की। ठीक है, देखिए ये कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में आप लोगों की सैलरी तेरह हज़ार एक सौ पचास है। इसका मतलब क्या है कि जो एन एच एम में आप लोग नौकरी लगेंगे ए एन एम और जी एन एम में, तो आप संविदा नियमों में शामिल होंगे। इसका मतलब क्या है कि आप लोगों का जो वेतनमान है तेरह हज़ार एक सौ पचास मिलेंगे हर साल, फिर वो नौ साल बाद उनको रिवाइज किया जाएगा, वो कितना होगा वो भी बता देता हूँ। तो एएनएम की सैलरी तेरह हज़ार एक सौ पचास, जीएनएम की अट्ठारह हज़ार नौ सौ और सीएचओ की जो सैलरी है साथियों कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में अठारह हज़ार नौ सौ ही दी गई है। किसमें? कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में। देखिए आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे अट्ठारह हज़ार नौ सौ, लेकिन ये जो सैलरी है पच्चीस हज़ार है। कितनी है? पच्चीस हज़ार है, क्योंकि इससे पहले एनएचएम की तरफ से इसको तय किया गया था, जब पच्चीस हज़ार तय किया गया था। राज्य सरकार ने भले ही कॉन्ट्रेक्चुअल नियमों में से अठारह हज़ार नौ सौ किया हो, लेकिन ये सैलरी आप लोगों की पच्चीस हज़ार ही रहेगी, क्योंकि एनएचएम के निर्धारित दरों पर आप लोगों को ये पैसा है, ये तो तनख्वाह ये मिलने वाली है। तो एन जो सीएचओ की है वो पच्चीस हज़ार सैलरी प्लस इंसेंटिव वो पंद्रह हज़ार के आसपास होता है, लेकिन पूरा सबको नहीं मिल पाता, किसी का दस बनता है, किसी का ग्यारह, अप्रोक्सीमेट सात आठ भी बनते हैं, ज़्यादा छुट्टी कर ली और टारगेट पूरा नहीं किया तो। तो पच्चीस प्लस पंद्रह चालीस, ठीक है। अब चालीस हज़ार ये सी एच ओ का प्रति माह का वेतन हो गया। अब जो सी एच ओ है वो भी किस में शामिल है? कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में शामिल है, यानी कि संविदा नियमों में शामिल है। वो हम इसलिए कह रहे हैं आप लोगों को क्योंकि एन एच एम के तहत जितने भी पोस्ट थे, एन एच एम के तहत जितने भी पोस्ट थे, पोस्ट थे, पद थे, जिसमें एन एम भी है आपका, जी एन एम भी है या फिर सी एच ओ भी है, ये सारे के सारे पद हैं कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में गहलोत सरकार ने शामिल कर दिए थे। अब कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में शामिल करने के बाद क्या है कि आप लोगों का नौ साल तक वेतन जो रहेगा, और जैसे आपने नौ साल कंप्लीट किए उसके बाद आपका वेतन बढ़ जाएगा। और इसमें कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स में ये भी है कि आप लोगों को इन फ्यूचर, क्या इन फ्यूचर परमानेंट भी किया जा सकता है, ठीक है, इन फ्यूचर परमानेंट भी किया जा सकता है। तो, तो आप लोगों को सैलरी एनएचएम में कितनी मिल रही है? मान लो एएनएम को मिल रही है तेरह हज़ार एक सौ पचास, और जैसे ही एएनएम ने नौ साल काम कर लिया तो सैलरी हो जाएगी कितनी? तेईस हज़ार सौ। कितनी हो जाएगी? तेईस हज़ार सौ। और फिर उसके बाद अट्ठारह साल अगर पूरे हो गए तो ये सैलरी हो जाएगी चालीस हज़ार तीन सौ, ठीक है। और पद का नाम ग्रेड सेकंड ग्रेड थर्ड हो जाएगा। ये एएनएम का है। अब आप लोगों को अट्ठारह हज़ार नौ सौ जो मिल रहा था यानी कि एनएचएम का, तो यहाँ पर नौ साल बाद बत्तीस हज़ार नौ सौ सैलरी हो जाएगी जीएनएम की, और फिर अठारह साल बाद हो जाएगी सत्तावन हज़ार दो सौ। अब एक और इसमें रूल्स होगा कि जिसको मान लो तेरह हज़ार एक सौ पचास से ज़्यादा मिल, देखो आप तो नए लगेंगे एनएचएम में एएनएम और जीएनएम पे, तो आपको तो तेरह हज़ार एक सौ पचास या अठारह हज़ार नौ सौ मिलने वाले हैं। सीएचओ को पच्चीस हज़ार मिलने वाले हैं। लेकिन सीएचओ को जैसे नौ साल होगी तो सीएचओ का जो स्केल है वो यहाँ पर बदल जाएगा और वो स्केल लगभग हो जाएगा पचास हज़ार के आसपास। कितने हज़ार के आसपास? जो मेन जो चीज़ है इंसेंटिव हटा दीजिए तो वो लगभग हो जाएगा पचास हज़ार के आसपास, ठीक है। तो ये पूरी बात है एनएचएम की सैलरी के बारे में हमने बताया आप लोगों को, और कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में शामिल हैं ये तीनों ही तरीके के पद। संविदा सेवा नियम, इसमें आप लोगों को हटाया नहीं जाएगा, परमानेंटली जॉब रहेगी। नौ साल का स्केल पूरा करेंगे तो आप लोगों का पेमेंट बढ़ जाएगा, जो तेरह हज़ार एक सौ पचास से या अठारह हज़ार नौ सौ से या पच्चीस हज़ार से तो बढ़ जाएगा। और हर साल इसमें जो है वृद्धि दर भी रखी गई है, इंक्रीमेंट भी रखा गया फाइव परसेंट का, ठीक है, पाँच परसेंट वृद्धि दर का भी इंक्रीमेंट यहाँ पे रखा गया है, ठीक है साथियों। अब अगले वीडियो में आप लोगों को बताएंगे, जो आएगा वीडियो एक दो दिन के अंदर, एनएचएम या सीएचओ जो जीएनएम के अभ्यर्थी हैं उनके लिए ये वीडियो लेकर के आएंगे कि कौन सी जॉब बढ़िया है। मान लो किसी का सीएचओ में भी हो रहा है, एनएचएम में भी हो रहा है, तो उसे कौन सा ज्वाइन करना चाहिए। बिल्कुल ओवरऑल कंप्लीट विश्लेषण के साथ नेक्स्ट वीडियो ये आएगा। और उसके बाद जो परमानेंट भर्तियां चल रही हैं, जैसे नर्सिंग ऑफिसर है, एएनएम है और लैब टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर, फार्मासिस्ट, इनकी सैलरी क्या रहेगी आप लोगों की, दो साल तक कितना मिलेगा, दो साल बाद कितना मिलेगा, वो सब कुछ भी हम अगले कुछ दिनों के अंदर नेक्स्ट वीडियोज में उसको भी बता देंगे। तो आज आपको समझ में आ गया होगा कि NHM, ANM, GNM और सीएचओ की सैलरी क्या है, कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स क्या है, हमने समझा रखा है। कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स को आप जब आप लोग जाएंगे इसी चैनल में, यानी कि RNS education news channel के पॉपुलर वीडियोज में जब आप लोग जाएंगे तो वहाँ पर आपको संविदा सेवा नियम 2022 नाम से एक वीडियो मिलेगा। उस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लीजिएगा आप लोग, वहाँ पर आपको मिल जाएगा कि कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स क्या हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, उसमें तमाम चीज़ें आप लोगों के सामने होंगी। ठीक है साथियों, तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा क्या इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं, क्या आपको पता था इससे पहले कि सैलरीज क्या मिलती है, ठीक है, तो ये भी बताना है। इसके अलावा दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, इंस्टा, फेसबुक सब जगह आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। RNS education news search करना आप लोगों को, आपको आईडीज हमारी सबसे टॉप पे दिखेंगी और वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। जिस आईडी को फॉलो करना फॉलो कर लीजिए। धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।